क्रोमाइट अयस्क, क्रोमाइट ओर। क्रोमियम का एकमात्र अयस्क क्रोमाइट है। मैंगनीज की तरह क्रोमियम का भी उपयोग लौह इस्पात में मिश्रण के लिए किया जाता है। इसके उपयोग से उच्च ताप सहने वाला इस्पात बनाया जाता है। इस्पात में क्रोमियम की थोड़ी मात्रा तीन प्रतिशत मिलाने पर रेती, आरी, कुल्हाड़ी और हथौड़े आदि बनाने के लिए कठोर इस्पात बनता है। इससे थोड़ी अधिक मात्रा 12 से 15 प्रतिशत मिलाने पर ऊष्मा सह घर्षण और संक्षारण सह इस्पात बनता है, जिसका उपयोग रसोई घर के बर्तन, छुरी कांटा, मशीन की बेरिंग आदि बनाने में किया जाता है। क्रोमियम के साथ निकल मिलाने पर इस्पात में भाप, जल, आर्द्र वायु तथा अम्ल द्वारा होने वाले क्षरण को सहने की क्षमता आती है। क्रोमियम के साथ टंगस्टन, कोबाल्ट और मॉलिब्डेनम मिलाने से बहुत ही मजबूत इस्पात तैयार होता है, जिसे स्टेलाइट कहते हैं, जिससे उच्च वेग वाली मशीनों के पुर्जे बनाए जाते हैं। क्रोमियम का उपयोग उच्च ताप वाली भट्टियों में किया जाता है। इसका उपयोग रंग, चमड़ा और वस्त्र उद्योगों में भी किया जाता है। भारत में क्रोमियम का कुल अनुमानित भंडार 1 अप्रैल 2010 में 20.3 करोड़ टन आंका गया है। ओडिशा में भारत का क्रोमियम का सर्वाधिक भंडार है। ये विशेषकर सुकिंदा घाटी, कटक एवं जाजपुर जिले में पाया जाता है। टंगस्टन आधुनिक धात्विक उद्योगों में मिश्रित इस्पात एलॉय स्टील बनाने में टंगस्टन का विशेष महत्व है। इसके उपयोग से इस्पात में मजबूती, कठोरता, घर्षण तथा धक्का सहने की क्षमता बढ़ जाती है। टंगस्टन मिश्रित स्टील का उपयोग उच्च श्रेणी के काटने वाले उपकरण और पत्थर छिद्रक उपकरण बनाने में किया जाता है। टंगस्टन, कोबाल्ट और क्रोमियम मिश्रित स्टेलाइट का प्रयोग कवच पट्टा, बंदूकें, कवच अंतर्वेधक आदि बनाने में किया जाता है। विद्युत उपकरण जैसे बल्ब तथा ट्यूब के फिलामेंट में भी टंगस्टन का उपयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें विद्युत प्रवाह को सहने की क्षमता अधिक होती है। विद्युत को प्रकाश में बदलने की इसकी क्षमता इतनी अधिक होती है कि फिलामेंट के लिए इसका विकल्प नहीं ढूंढा जा सका है। यह राजस्थान, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और कर्नाटक में पाया जाता है। तांबा, कॉपर। तांबा का उपयोग मानव प्राचीन काल से कर रहा है। तांबे के साथ टिन मिश्रित करके कांस्य का निर्माण किया गया था। तांबे के मिश्रण से पीतल भी बनाया जाता है, जिसका उपयोग उपकरण, सिक्के आदि बनाने में किया जाता है। 19वीं सदी में विद्युत के आविष्कार के बाद तांबे का महत्व बहुत बढ़ गया, क्योंकि यह ताप तथा बिजली का सुचालक है तथा रासायनिक क्षरण का अवरोधक है।
इसी कारण आधे से अधिक तांबे का प्रयोग विद्युत उद्योग में किया जाता है। तांबा मिश्र धातुओं का उपयोग टेलीफोन, रेडियो, रेल उपकरण, हवाई जहाज़, जल जहाज़, रेफ्रिजरेटर, घरेलू उपयोग की अन्य चीज़ें तथा युद्ध सामग्री बनाने में किया जाता है। देश के कई भागों में तांबे की खोज की जा रही है। भारत में तांबा अयस्क का कुल अनुमानित भंडार 1 अप्रैल 2010 में 155 करोड़ टन आंका गया है। फिर भी भारत में तांबा उत्पादन अपेक्षाकृत कम है और मांग की अधिकता के कारण इसका आयात होता है। तांबे का अधिकांश जमाव झारखंड, मध्य प्रदेश और राजस्थान राज्यों में है। साथ ही इसके छोटे संचय गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, मेघालय, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल में भी पाए गए हैं। देश का सैंतीस प्रतिशत से अधिक भंडार झारखंड राज्य में है। मध्य प्रदेश के बालाघाट ज़िले में स्थित मलाजखंड तांबा की खान देश में प्रसिद्ध है। सीसा। सीसे का उपयोग वर्तमान समय में परिवहन, संचार और बिजली के उत्पादन में होता है। यह भारी, नरम और लचीला होता है। इसका सर्वाधिक उपयोग विद्युत उद्योग में संचालक बैटरी, स्टोरेज बैटरी तथा तार गढ़ने के लिए किया जाता है। रसायन उद्योग इसका दूसरा उपभोक्ता है, जहाँ टेट्राएथिल सीसा, रंग, प्लास्टिक और कीटनाशक बनाए जाते हैं। भारत में सीसा अयस्क का कुल अनुमानित भंडार 1 अप्रैल 2010 में एक करोड़ टन आंका गया है। राजस्थान में इसका सर्वाधिक भंडार है।